Hello everybody, welcome back to my channel. मैं एकता, आपका मेरे चैनल Ekata creations में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इस shrug का ट्यूटोरियल, जिसको कि मैंने एक पुरानी साड़ी से बनाया है। तो इसके लिए मैंने ये वाली साड़ी ली है जिसके थ्री साइड्स पर ये वर्क किया हुआ है और ये Embroidered वर्क है और ये सिल्वर कलर से किया हुआ है इस पर, और ये दिखने में बहुत ही हैवी वर्क है, बट इसमें ज़्यादा वेट नहीं है। और ये देखिए, इस तरह से मैंने ये पल्लू पार्ट लिया है और पल्लू पार्ट का जो दोनों साइड का जो बॉर्डर है उसको मैंने एक साथ एक के ऊपर एक ओवरलैप करते हुए रख लिया है। और इसके बाद मैं यहाँ पर लेंथ की मार्किंग कर रही हूँ। जो shrug की लेंथ मैंने यहाँ पे ली है वो 53 इंचेस ली है, तो मैं यहाँ पे 53 इंचेस मार्क कर रही हूँ। अब यहाँ पर जो हमारा बॉर्डर है उस तरफ से मैं इस पर शोल्डर की मार्किंग करूँगी, जो कि मैं यहाँ पे 7.5 इंचेस पे मार्क कर रही हूँ। और इसके बाद आर्म होल की जो डेप्थ है वो भी मैं यहाँ पे 7.5 इंचेस पे मार्क कर रही हूँ। और इसके बाद अब मैं यहाँ पे चेस्ट की जो मार्किंग है वो 9.5 इंचेस पे कर रही हूँ। और इसके बाद आर्म होल ड्रॉ कर लूँगी। अब इसके बाद मैं फ्रंट आर्म होल के लिए वन इंच अंदर की तरफ मार्क करते हुए इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लूँगी और फ्रंट का आर्म होल इस पर ड्रॉ कर लूँगी। अब इसके बाद मैं यहाँ पे वेस्ट के लिए एक मार्किंग करूँगी जो 15 इंचेस पे है और हिप के लिए जो मार्किंग करूँगी वो 20 इंचेस पे है। अब इसके बाद मैं यहाँ पे जहाँ मैंने वेस्ट की मार्किंग की थी वहाँ पे 8.5 इंच पे मैं मार्क कर लूँगी और जहाँ पे हिप की मार्किंग की थी वहाँ पे 10.5 इंचेस पे मैं मार्क कर लूँगी। और इसके बाद मार्जिन भी यहाँ पे ड्रॉ कर लूँगी और मार्जिन वाली लाइन को मैं एक्सटेंड करके एकदम बॉटम तक इसको इस तरह से ड्रॉ कर लूँगी। अब मैं फ्रंट वाले पार्ट को इस तरह से कट कर लूँगी और इसमें मैं सिर्फ आर्म होल का जो बैक वाला पार्ट है उसको मैं कट करूँगी, फ्रंट आर्म होल कट नहीं करूँगी। अब इसके बाद जो ये बॉर्डर वाला पार्ट है उसको मैं इस तरह से ओवरलैप करते हुए जो आर्म होल की कट है उसके ऊपर लेके आऊँगी और इसके बाद मैं इसको कट करूँगी, जो कि हल्का सा तिरछा कट होगा। ये देखिए, इस तरह से हमें ओवरलैप करना है और उसके बाद इसको कट करना है। अब इसके बाद जो साड़ी का स्टार्टिंग वाला पार्ट होता है वहाँ से मैं इस shrug का बैक वाला पार्ट कट करूँगी। तो यहाँ पर जो फोल्डेड साइड है उसके उस तरफ मैं ये साड़ी का बॉर्डर वाला जो पार्ट है उसको मैं रखूँगी और इसको रखकर मैं इसके ऊपर मार्किंग कर लूँगी और इसको कट कर लूँगी। तो इस तरह से इस shrug का बैक वाला पार्ट भी कट के रेडी हो जाएगा।
तो ये देखिए, अब मैं ये जो फ्रंट वाला पार्ट है इसको इस तरह से रखूँगी और इसके बाद जो इसका बॉर्डर वाला पार्ट है उसको मैं आर्म होल की तरफ इसे पीछे की तरफ ले जाते हुए इस पे आर्म होल पर रखूँगी और यहाँ पर मैं बैक के पार्ट का नेक कट करूँगी। तो ये नीचे बैक का पार्ट है तो इस पर मैं वन इंच डेप्थ का नेक कट कर लूँगी। तो यहाँ मैं इसको ड्रॉ कर रही हूँ और ड्रॉ करके मैं इसको कट कर लूँगी। तो इस तरह से ये हमारा shrug का बैक का नेक वाला पार्ट है वो कट हो गया है। अब मैं यहाँ पे फ्रंट वाले पार्ट पे ये आर्म होल की कटिंग कर रही हूँ, फ्रंट आर्म होल की। अब ये देखिए, हमको इस बॉर्डर को इस तरह से ओवरलैप करना है और आर्म होल के कॉर्नर पे, शोल्डर के जो कॉर्नर है आर्म होल वाली साइड पे, उस पे ले जाना है और बॉर्डर के ऊपर हमको स्टिच लगा लेना है। तो ये देखिए इस तरह से रखना है और इसके ऊपर हमको स्टिच लगा लेना है बॉर्डर के साइड में। तो इस तरह से हमारा ये वी नेक बनकर रेडी हो जाएगा। और ये देखिए, अब मैं यहाँ पर स्लीव्स की कटिंग कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने स्लीव्स की लेंथ ली है थर्टीन इंचेस और यहाँ विड्थ ली है सेवन इंचेस मार्क की है और थ्री इंच ऊपर से डेप्थ मार्क की है। और इस तरह से मैंने इस पर स्लीव्स ड्रॉ कर लिया है कर्व लेते हुए। तो स्लीव्स तो एकदम कॉमन जैसे हम ड्रॉ करते हैं वैसे ही मैंने इस पर ड्रॉ किया है और इसको मैं कट कर लूँगी। यहाँ पे मैंने अभी सिर्फ थर्टीन इंचेस कपड़ा बचा था तो उतना ही मैंने इस पर कट कर लिया है। अब इसमें मैं बॉर्डर कट कर रही हूँ स्लीव्स के लिए। तो यहाँ पर मुझे थोड़ा सा डिज़ाइन देखते हुए बॉर्डर का मैं कट करूँगी। तो ये देखिए इसमें इस तरह का डिज़ाइन है। तो ये फ्लावर को सेंटर में लेते हुए मैं इसको कट कर रही हूँ। तो ये मैं दो पीसेस कट कर रही हूँ जिसमें ये फ्लावर सेंटर में रहेगा और ये स्लीव्स के लिए मैं कट कर रही हूँ। तो इसमें इस तरह का डिज़ाइन था इसलिए मैंने इसे ऐसा कट किया है। और इसके बाद मैं इसको स्लीव्स के ऊपर रख कर स्ट्रेट स्टिच नहीं करूँगी, जहाँ पे बॉर्डर है उस तरह से फोल्ड करते हुए मैं इस पर स्टिच करूँगी। बॉर्डर के कॉर्नर कॉर्नर्स पे इस तरह से मैं इसको स्टिच करूँगी। ये देखिए ऐसे। अब इसके बाद ये देखिए नेक के लिए मैंने इसको एक के ऊपर एक ओवरलैप करके इस पर स्टिच लगा ली है। तो इस तरह से हमारा ये वी नेक बनकर रेडी होगा।
अब इसके बाद जो बैक वाला पार्ट है उस पर भी मैं पाइपिंग कर लूँगी और इसको हैम कर लूँगी। ये देखिए इस तरह से मैंने एक्स्ट्रा पट्टी लगाते हुए इसको हैम कर लिया है और मैंने दोनों शोल्डर पार्ट्स को जॉइंट कर लिया है और स्लीव्स को भी इस पर जॉइंट कर लिया है और फिटिंग की स्टिच भी इस पर लगा ली है। अब देखिए ये जो shrug है उसका जो कॉर्नर वाला साइड होता है वो नीचे की तरफ लटक जाता है, जिसको हम कर्व में कट करते हैं, बट यहाँ पर बॉर्डर है तो हम कर्व में कट नहीं कर सकते। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, ये जो बॉर्डर है उसको ओवरलैप करते हुए मैंने इस बॉर्डर के ऊपर स्टिच लगा ली है। इतना पार्ट मैंने इस पर दबा दिया है तो ये दिखने में भी सुंदर लगेगा और ये कॉर्नर पे हैंग भी नहीं करेगा। और इसके बाद जो बैक वाला पार्ट है उस पर हम कर्व में कट कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको दबा दिया है और बॉर्डर के ऊपर सिलाई लगा ली है और जो ये पीछे वाला पार्ट है उसको मैंने कर्व में कट करके डबल फोल्ड करके इसके ऊपर स्टिच लगा ली है। इसके बैक पार्ट पे लगाने के लिए जो साड़ी का बॉर्डर था वो कम पड़ गया था, तो मैंने ये अलग से मैच करता हुआ सिल्वर कलर का बॉर्डर ख़रीदा है, लेस ख़रीदा है और जिसको मैंने इसके बैक पार्ट पे इस तरह से स्टिच कर दिया है। तो इस तरह से मेरा ये shrug बनकर रेडी हो गया है। ये देखिए अब इसके फ्रंट वाले पार्ट पे मैंने डोरी लगाई है जो कि सिल्वर कलर की है और इस पर मैंने ये लटकन भी लगाए हैं। ये देखिए ये सिल्वर कलर के लटकन्स मैंने यहाँ पर लगाए हैं। अब इसके साथ वेयर करने के लिए मैंने जो साड़ी बच गई थी उससे प्लाज़ो बनाया है। ये देखिए इस तरह का प्लाज़ो बनाया है। तो इसका जो नीचे प्लाज़ो का घेर है देखिए कितना अच्छा आया है, इसकी जो विड्थ है काफ़ी अच्छी आई है। और इसके बाद ऊपर वेयर करने के लिए ये जो ब्लाउज़ है इसका ये बैक वाला पार्ट है, तो इसको मैंने फ्रंट पार्ट बना लिया क्योंकि इसमें ब्लाउज़ का जो फ्रंट पार्ट था उस पर हुक्स थे जो कि इसके साथ वेयर करने पे अच्छे नहीं लग रहे थे। तो ये फोर टक्स वाला ब्लाउज़ था।
तो मैंने इस ब्लाउज़ के फ्रंट वाले पार्ट को अलग कर लिया है क्योंकि इसमें फ्रंट में हुक्स थे, फ्रंट ओपनिंग था ये ब्लाउज़ का, तो इसको मैंने अलग कर लिया और इसके सिर्फ बैक पार्ट को मैंने यूज़ किया है। इस तरह से बैक पार्ट को मैंने फ्रंट पार्ट बना लिया और ये बैक वाले पार्ट पे मैंने जो प्लाज़ो में लाइनिंग का कपड़ा यूज़ किया था यानी अस्तर का कपड़ा यूज़ किया था उसको मैंने यहाँ पे बैक पार्ट बनाकर स्टिच कर लिया है जो कि राउंड नेक का है और बैक में मैंने इस पर हुक्स दिए हैं।
और इसका ये बॉर्डर बचा हुआ था थोड़ा सा, तो मैंने इससे ये बेल्ट बना लिया कि ये कहीं ना कहीं मैं यूज़ कर लूँगी इस तरह का बेल्ट। और इस पे मैंने यहाँ पे हुक्स बनाए हैं, ये देखिए इस तरह से।
तो इसको आप वेयर कर सकते हैं एज अ बेल्ट।
तो ये देखिए, मैंने इस बेल्ट को इस तरह से वेयर किया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये वीडियो कैसा लगा? आशा करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। And thank you friends for watching.